हेलो एवरीवन, आप सभी को स्वागत है Aditya and Ajay vlog channel पे। नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आया तो लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों फाइनली सुमित महल अपने चैनल से अगेंजमेंट का सारी वीडियो डिलीट कर दिए, मगर यहीं पे जगत दीदी जगत दीदी अपने चैनल से बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं करती, क्योंकि सबसे मोस्ट पॉपुलर वीडियो जगत दीदी का अगेंजमेंट का ही है। तो अपने चैनल से छेड़छाड़ नहीं करती क्योंकि वो बहुत बड़ी सेल्फिश औरत है। यहाँ से समझ सकते हो कि जो अपनी बहन से भी, जिगरा से भी बढ़ के प्यार करती हो, नीतू मेहना के चैनल पे वो अगेंजमेंट का वीडियो नहीं डालने दिया, न पाँच मिनट के न दस मिनट के, और एक अगेंजमेंट और दस वीडियो। और अनाउंसमेंट क्या किया था, खुद ही अनाउंसमेंट किया था कि मैंने अगेंजमेंट के वीडियो से सिर्फ पंद्रह लाख रुपए कमाया। कितना? पंद्रह लाख रुपए। और वो अपने चैनल से छेड़छाड़ करेगी? बिल्कुल भी नहीं। वो भले दूसरे को बोलकर डिलीट करवा देगी। सुमित महल के फैमिली वाले अगर कोई वीडियो भी डाला तो उसको डालने की इजाजत नहीं दिया गया। लड़के वाले की बहन, लड़के वाले का परिवार ने वीडियो डाला तो वीडियो डिलीट करवा दिया, एक भी वीडियो नहीं डाल पाया। सोच रहे हो, क्योंकि जितना हक जगत दीदी का था उतना हक लड़कों वाला का था, लड़कों वाला का भी था, मगर नहीं, लड़के आ रहे हैं वीडियो बनाओ, अंगूठी पहनाने की सिरोमनी हो रही है जल्दी से वीडियो बनाओ। मतलब एक सगाई दस वीडियो, अब मोस्ट पॉपुलर वीडियो गया है। अगर अभी छेड़ेगी जगत दीदी तो उसका चैनल एकदम से ऐसे हो जाएगा, जो अभी ऐसे चल रहा है ना, एकदम से ऐसे हो जाएगा और ऑडियंस इसकी असली औकात दिखाएगी। मगर नहीं, वो अपने चैनल से, ये तो पत्थर का लकीर है, वो मिटा मिटा ही नहीं सकती, मिट ही नहीं सकती। ये सिर्फ दूसरे को यूज करती है, यूज। जब जिसी दिन ऑफिशियल तरीके से वो आकर अनाउंसमेंट कर रही थी कि मैं सुमित से रिश्ता तोड़ रही हूँ, वहाँ से इसकी इज्जत का बखाम दिख रहा था कि वो कितने इज्जत घराने की बेटी है। पहले सुमित जी लगाती थी और जब शादी तोड़ी तो सुमित।
और क्या बोलती है कि मैं, मेरे लिए मेरा इज्जत बहुत मायने रखता है, मैं मैं, मेरा परिवार इज्जत वाला है। सुअर कहीं की चुल्लू भर पानी में डूब के मर जा। अगर तू इज्जत वाली होती तो पहला नंबर तो ये बंदे का तू धोखा नहीं देती, तू धोखा नहीं देती। तू इतनी बेशरम है, इतनी बेशरम है कि तुझे तो अब खुद के अंदर इतना हिम्मत नहीं है कि तू अपनी गलती को एक्सेप्ट करे। ये बंदा इतना सीधा साधा, इतना सीधा साधा था कि इसके ऊपर लोगों ने न जाने क्या से क्या बोल दिया। एक इतना गंदी वीडियो ऑडियो लीक करवाया गया, उसके ऊपर भी तू रिएक्ट नहीं कर रही है। क्योंकि तू रिएक्ट करेगी कैसे जगत दीदी, कैसे रिएक्ट करेगी? क्योंकि ये सब काम तो तू ही करवा रही है ना, तू ही करवा रही थी ना। जब तेरा शादी टूटा तो न जाने सुमित फैमिली के लिए क्या से क्या बुलवाया, क्या से क्या बुलवाया सच में। फिर भी वो बंदा कुछ भी रिएक्ट नहीं किया, कुछ भी रिएक्ट नहीं किया। इसको बोलते हैं असली इज्जत घराने के बाल बच्चे और माँ बाप का संस्कार। और तू अपनी संस्कार देख और तेरे माँ बाप जो है तेरे को क्या संस्कार दिए हैं, तू खुद के अंदर झांक के देख। तुम्हारे माँ बाप, माँ बाप को तो नहीं समेटना चाहिए, मगर माँ को, बाप को नहीं समेटना चाहिए, क्योंकि तुम्हारे पापा ना, जगत दीदी का पिताजी बहुत ही सच में इज्जतदार है, मगर माँ, माँ बिल्कुल भी नहीं। जो छोटी मोटी बातों पे आकर दुनिया को बददुआ दे सके कि तू खुश नहीं रह पाएगा, तेरा पति खुश नहीं रह पाएगा, तेरा माँ बाप कभी खुश नहीं रह पाएंगे, तू औलाद के लिए तरसेगा, ऐसे माँ बाप को चुल्लू भर पानी में डूब के मर जा, चुल्लू भर पानी में डूब के मर जा। एक तो दूसरे को पति पत्नी का घर तूने बर्बाद किया सब कुछ जानते हुए, और फिर दूसरे माँ, अपनी माँ से बद्दुआ दिलवा रही है। शर्म कर ले सच में, तेरी जब गलतियों का मतलब बेशर्म कहीं की क्या बोल रही है तू कि बोला था ना इस तरीके की बातें मत करो, मम्मी बद्दुआ दे दिया ना, दशहरा में बद्दुआ नहीं देते ना। देख न तेरे अभी माँ बाप खुश रह पा रहे हैं, न तेरा भाई खुश रह पा रहा है, न तू खुश रह पा रही है, ठीक है। तेरा पूरा खानदान का मिट्टी तूने मिट्टी में मिला दिया, तो पूरा खानदान की इज्जत तूने मिट्टी में मिला दिया। अब देख बद्दुआ किसके ऊपर जा रहा है। और कभी भी तेरे माँ बाप खुश नहीं रह पाएंगे, कभी भी नहीं खुश रह पाएंगे।
और तुम्हारा अफेयर चल रहा था, फिर भी तूने अगेंजमेंट के लिए हाँ कर दिया। और तू अपने आप को बोल रही मुँह मूव ऑन कर रहा, कर रही थी, मैं अपने लाइफ में आगे बढ़ने की कोशिश कर रही थी। तो तू अपने लाइफ में जब आगे बढ़ने की कोशिश कर रही थी जगत दीदी, तो तू सचिन से पैसे क्यों मांगी थी कि मैं तेरे नाम का अंगूठी पहनना चाहती हूँ सचिन, मेरी जान, मैं तुम्हारे नाम का अंगूठी पहनना चाहती हूँ। सचिन ने फटाक से ऐसे ऐसे बटन दबाया, ट्रांसफर हो गया पच्चीस हजार। और अगेंजमेंट का सुमित जी का अंगूठी, आ दीदी दिखाइए ना अंगूठी, दीदी दिखाइए ना अंगूठी, जीजा जी कैसा अंगूठी दिए हैं, मिस गया, खो गया, अंगूठी खो गया एक दिन के अंदर। तू कभी इसको दिल से अपनाया ही नहीं था, तू सिर्फ सुमित जी को समाज के लिए एक आईना दिखाना चाह रही थी, मगर तेरी जो गंदगी है। दोस्तों आप सब बोलते हो ना कि दीदी बस करो, मत करो, मत बोलो नेहा दीदी के ऊपर मत बोलो, ये अभी भी सुधरी नहीं है, नहीं सुधरी है। और आप सब बोल रहे थे ना कि मूव ऑन कर रही थी, फिर क्यों लप्पू टुची ने बदनाम कर दिया, अभी इसका लाइफ तो पूरा बर्बाद हो गया, इससे कौन शादी करेगा करेगा, यही बोल रहे हो ना। ये कभी मूव ऑन हुई ही नहीं थी। इससे खुद से पूछो कि जब अगेंजमेंट कर लिया था तो क्यों फोन करके उससे मांग रही थी अंगूठी अगेंजमेंट से पहले कि मैं तुम्हारे नाम का अंगूठी पहनना चाहता चाहती हूँ, क्यों? उससे पूछो, जगत दीदी से पूछो। तो ये दो नाव पे सवार होना चाह रही थी, एक समाज के लिए और असली अपनी पूरी शरीर की गर्मी मिटाने के लिए लप्पू टुचिन को ये चूज कर लिया था। और लप्पू टुचिन से इतना इसने ऐठा, इतना सोना चांदी का गोल्ड, इतना ऐठा गिफ्ट कि मत पूछो। ए औरत, आप खुद सोचो कि नीतू बहना इस घटिया औरत के बारे में सब कुछ जानती थी, सचिन और जगत दीदी का क्या चल रहा है वो सब कुछ ए टू जेड सब कुछ जानती थी, कब मिलने आ रहा है, कब मिलाना है, कब क्या करना है, सब कुछ। मगर सब कुछ अपने दिल में दफन करके रखी थी, दफन करके रखी थी। मगर लास्ट में नीतू मेहना को क्या मिला, क्या मिला? दो गाली दो लात। और क्या बोलती है अपने बारे में, अपने लाइफ में कि मैं तो अब पता लगता है यार, दुख को भी आना जरूरी है, दुखों में ही पता लगता है कि कौन हमारे अपने हैं, कौन क्या है पराये हैं। तो ते, तेरे पास तो मतलब खुद से भी ज्यादा विश्वासदार नीतू मेहना थी। जितना तू खुद के ऊपर विश्वास नहीं कर रही थी ना, उससे ज्यादा कई गुना ज्यादा वो नीतू मेहना तुम्हारी इज्जत को दबा कर रखी थी, मगर तूने लास्ट में क्या इनाम दिया? गालियां, पब्लिक से गाली सुनवाई, बदनाम करवाई। बेशरम घटिया औरत, चुल्लू भर पानी में डूब के मर जा। दोस्तों, यहाँ पे सुमित महल के फैमिली में किसी को भी अब वीडियो अपलोड करने के लिए इजाज़त नहीं दिया। अगर किसी ने इजाज़त अपलोड कर भी दिया था तो उसके चैनल से डिलीट करवा दिया गया। यहाँ से आप इसकी नेचर और इसका दिमाग पढ़िए कि ये कितनी बड़ी सेल्फिश औरत थी, क्योंकि जितना हक जगत दीदी का वीडियो डालने का था उतना ही हक सुमित महल की फैमिली का भी था, क्योंकि एक तरफ से लड़की थी तो एक तरफ से लड़का था। और जाते जाते सुमित महल को बदनाम करके गई, बेशरम बदनाम करवा दिया कि ये कितना गंदा इंसान है सुमित महल, यही करवा रही थी ना। मगर इसका चाल कामयाब नहीं हुआ। पब्लिक अच्छे से समझ गई कि कौन गंदा है और कौन गंदी है। जे सुमित महल को तो क्लीन चिट मिल गया, क्योंकि पब्लिक इनकी हाव भाव, बिहेवियर सब कुछ से परिचित हो गया था। जरूरी नहीं है कि वो इंसान अपनी ओपिनियन थॉट रखे तभी पब्लिक विश्वास करेगी, जी नहीं। जितने भी लोग सुमित महल से कांटेक्ट करने की कोशिश किया है, सभी से सुमित महल बहुत ही रिस्पेक्टफुल तरीके से अपना थॉट, अपना ओपिनियन रखा है, जो भी क्वेश्चन था। मगर जब जगत दीदी से सगाई हुई थी तो इतना कुछ जगत जीजा को बोला जा रहा था कि ऐसे है वैसे है, जगत जीजी ऐसे है वैसे है, मगर वो बंदा सुमित महल सबके चैनलों में जाके दीदी कह के संबोधित कर रहा था, बहन कह के संबोधित कर रहा था कि आप ऐसे क्यों कर रहे हो, प्लीज ऐसे मत करो। इस तरीके से इतना रिस्पेक्टफुल कि किसी तरीके से मैटर को, मतलब जो कुछ हो रहा है शांत हो जाए। सुमित महल तो हर चीज से अनजान था, भले उसको पाँच साल दस साल से इंतजार कर रहा हो, भले उसको पाँच साल से देख रहा हो, वेट कर रहा हो, मगर फिर भी ये औरत उस आदमी को भी मात दे दिया। सामने से लव मैरिज शादी करने के बाद भी सुमित महल को धोखा मिला, सुमित महल को धोखा मिला, क्योंकि ये औरत इतना शातिर चालाक है कि मत पूछो। अभी ये क्या सच में वो मूव ऑन कर चुकी है? विश्वास कर रहे हैं? बिल्कुल भी मूव ऑन नहीं कर चुकी है, बिल्कुल भी आप विश्वास मत करिए। ये औरत कभी सुधरेगी ही नहीं है। बोलती कि मैं इज्जत खानदान की हूँ, इज्जत घराने की हूँ। अगर तू इज्जत घराने की होती ना तो तू अपने मरे हुए पति का नाम को यूज नहीं करती, और यूज करते हुए तू दूसरे के साथ अफेयर में नहीं रहती, और साथ ही साथ तू तो अपनी बेटी के बारे में भी नहीं सोचा। और तुझे सिर्फ एक लोग नहीं, हजार लोगों ने मना किया। अगर तुझे सच में लग रहा था कि मैं कुछ गलती कर रही हूँ, और जब इंसान गलती करता है ना तो खुद से पता नहीं लगता कि मैं गलती कर रही हूँ, ठीक है। मगर जब सामने वाला बंदा एक ही चीज़ को हजार बार टोके कि तुम गलत कर रही हो, तुम गलत कर रही हो, तुम गलत कर रही हो, तो उस चीज़ पे खुद को रियलाइज करना चाहिए कि सच में मैं गलत कर रही हूँ। मगर नहीं, तूने सबको बोला ये मैंने राखी बांधा है, ये मेरा भाई बहन का रिश्ता है। बेशर्म घटिया औरत। दोस्तों फाइनली सुमित महल की सुमित महल के चैनल से सगाई का, एंगेजमेंट का सभी वीडियो डिलीट हो चुका है। और ये सुमित महल की सिस्टर के चैनल से तो उसी टाइम डिलीट हो गया था जब इस तरीके की एक कांड सोशल मीडिया पे आया था, अफवाह उड़ा था, अफवाह क्या इस तरीके की मैटर आया था तभी। मगर ये औरत अपनी चैनल से कुछ भी छेड़छाड़ नहीं किया है, कुछ भी नहीं किया है। सो गाइस मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. और सच में जगत जीजा जिससे भी शादी होगी, जगत जीजा का जिससे भी शादी होगी ना, सच में वो लड़की बहुत ज़्यादा ही लक्की होगी कि सच में जिसके भी हस्बैंड बनेंगे ना, सच में वो बहुत ही भाग्यशाली लड़की होगी। क्योंकि सुमित महल सच में, सच में रियल में सुपर हीरो है, सच में रियल में बहुत ही अच्छे इंसान है। ऐसे इंसान बहुत ही किस्मत से मिलता है।